दोस्तों क्या होता स्पाइडर मैन फार फ्रम होम की कहानी कुस ऐसी होती एंड तक देखना बड़ा मज़ा आएगा मिस्टेरियो स्पाइडी से कहें ही रहा होता है कि तुमने टोनी स्टॉक के गॉगल मुझे देख कर बहुत बढ़ी गलती कर दी उसके ऐसे बोलते ही मैं बाटा रहा था ए तीनों बहुत ही जादा पाओफुल है तभी निक फ्योरी बोलता है कि इन मैंसे दोफो मिस्टेरियो ने हरा चुका है अब एक ही बसा है तभी मिस्टेरियो बोलता है जो लास्ट बसा है वो सबसे जादा ताकतवर है और पूरा की पूरा आग से बना तभी निक फ्योरी बोलता है हमारी सिर्फ एक ही मिशन है हमें उस मॉंस्टर को हराना है और स्पाइडी तो हमारे साथ आओगे तभी स्पाइडी फ्योरी से बोलता है यह तो बहुत ही खतरनात मिशन है हमें किसी और सूपर हीरो की मदात लेनी सहीया क्यों ना हम थोर की मदात रिले निक Piori Thor को कॉल करता है नेकिन Thor Free Fire खेल रहा था इसलिए कॉल काट कर देता है फिर Spidey बोलता है कि क्यूना हम Doctor Strange को टीन में ले फिर Piori Doctor Strange को कॉल करता है और वो कॉल काट कर देता है फिर Spidey बोलता है कि एक बार कैप्टेन मावल को भी ट्राय कार लो भो भी सुत्तियों पर गई होती है और बो प्योरी का कॉल देखकर काट कर देता है फिर स्पाइडी बेसेरा एक एक करके सभी अवेंगा के बड़े में पुष्टा है नेकिन कोई भी कॉल नहीं उठता अब देखो गाई जे बो आदमी भी इस प्रॉब्लम को ठीक नहीं कर पाता और पूरी दुनिया के सामने मिस्टेरियों का परदा पस हो जाता है अब गाई यहां देखो ए वहा का है जब स्पाइडी फाइट खत्म होने के बाद एमजे को गले लगता है दोनों एक रोमेंटिक किस भी करता है नेकिन उनका एक किस से मन नहीं भरता तो बो लंबी सी किस और एक करते हैं नेकिन अगले ही टाइम स्पाइडी को दूर से दिखाए जाता है उसके हाइट तो एमजे से भी चोटी है जो की देखने में बोहट ही जादा पनी लग रहा था